हेलो फ्रेंड्स वेलकम टो मंजू निटिंग चैनल आज मैं आपके लिए यह दिखिए लेटेस्ट डिजाइन लेकि आई हूँ भूट सुदर डिजाइन है चोटा-छोटा सा यह स्टयाइबल जयसा बनता है यहे दिखिए इसको आप किसी भी प्रोजेक्ट पर डाल सकते हैं लेडी स्वेटर पे जैंड स्वेटर पे बच्चों के स्वेटर पे जैकेट पे स्टॉल बना सकते हैं मफलर कैप ब्लैंकेट कुछ भी बना सकते हैं इस डिजाइन में बहुत संदर लगने वाला डिजाइन है और बहुत जल्दी त्यार होने वाला डिजाइन है कि यह फ्रंट साइड से ऐसे नज़र आ रहा है और बैक साइड से यह दिखिए यह रिवर्सेबल डिजाइन है दोनों साइड से एक जैसा बनता है इसको बनाने के लिए जो हमें फंदे चाहिए होंगे आप त्री के मल्टिपल से फंदे डालेंगे यह दिखिए त्री त्री एक्सटर डालेंगे यह दिखिए तो यह दिजाइन आपके प्रजक्ट पर बिल्कुल अच्छी तरह से सेट बैठ चाहिए है कि मल्टिपल से फंदे डालने पहले दो फंदे एक्स्टर डाल ले और इस डिजाइन को बना ले बहुत अच्छा लगने वाला डिजाइन है और मेरी पूरी कोशिश रहती है मैं हर डिजाइन को अच्छी तरह से बोल के आपको बताऊं ताकि जब भी आप बनाने लगे बनाते समय आपको कोई भी परिशानी ना हो बिल्कुल आसानी से उस डिजाइन को आप बना ले तो आपसे हमबल रक्वेस्ट है कि आप मेरे चैनल क को सब्सक्राइब करें अगर आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है नए है मेरे चैनल पर तो प्लीज मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें लाइक करें ज्यादा से ज्यादा अपने फ्रेंस में शेयर किया करें बैल आइकन फ्रेंस जूर प्रेस किया करें ताकि आने वाले वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंचे तो चलो फिर इस डिजाइन को बनाना स्टार्ट करते हैं कैसे बनाएंगे यहीं पर मैं इसको इसी डिजाइन को मैं कंटिन्यू करूंगी आप भी थ्री के मुल्टिपल से फंदे डाले टू फंदे करेंगे यह दिखिए दूनों फंदों के बीच में से यहां से निकालना हमें यहां से निकाल लेंगे फिर निकालने के बाद इन दो फंदों को पीछे से एक करेंगे आगे वाले फंदे को यह दिखिए तीन फंदे बन गए आगे वाले फंदे को उल्टा बनाएंगे पूर ऐसे तीन फंदे ऐसे ही चलते जाएंगे दोनों के बीच में से निकाला दोनों को पीछे से दो का एक किया पीछे से दो का एक किया अगला फंदा उल्टा बनाया बीच में से निकाला दो का एक किया अगला फंदा उल्टा बनाया पूरी रो ऐसे ही हमें बना के कंप्लीट करनी है, सेंटर में से निकालना है, फिर दोनों फंदों को पीछे से एक करना है, और अगला फंदा उल्टा बनाना, यह डिजाइन के फर्स्ट रो चल रही है, टू रो का डिजाइन है, दोनों के बीच में से निकाला, पीछे से दो का एक किया, एक फंदा उल्टा, बीच में से निकाला, दो का एक किया, एक फंदा उल्टा, बीच में से निकाला, दो का एक किया, आगला फंदा उल्टा, ऐसे ही हमें बनाते हैं, छाना डिजाइन बनता जाएगा सर अब की डूनों के बीच में से निकालना है है फिफ्छे से दो का एक करना है क्वान य॥ा कूलटा बनाना थेन फंद कंपिलीट सोTH मका इडिजाइन भूशर जल्दी त्यारोंद duty में वाला डिजाइन रेंँ से बना करें जुरू ट्राय करना एक फंदा उल्टा दोनों के बीच में से निकाला दोनों फंदों को पीछे से एक किया अगला फंदा उल्टा एस्टिच सीधा निकाल लेंगे डिजाइन की फर्स्ट रोव कि सेकेंड रोवी ऐसे ही बनानी है रिवर्सेवल डिजाइन दोनों साइट से एक जैसा बनेंगा यह देखिए पहला फंदा स्केप कर लिया अब फिर से दोनों के बीच में से निकाल लेंगे फिर इन दोनों फंदों को पीछे से दो का एक अगला फंदा उल्टा दोनों के बीच में से निकाल लेंगे दो का एक किया एक फंदा उल्टा दोनों के बीच में से निकाल ला दोनों को एक साथ लेके पीछे से दो का एक किया एक फंदा उल्टा ऐसे ही रिपीट करते जाना आपने आगे आगे चलते जाना एक फंदा उल्टा दुनों के बीच में से निकाला पीछे से दो का एक किया एक फंदा उल्टा दुनों के बीच में से निकाला पीछे से दो का एक किया ये दिखिए पीछे वाली साइट से दो का एक किया एक फंदा उल्टा पूरी रो में हमें ऐसे ही करते जाना है सीधी साइट से भी और उल्टी साइट से दोनों साइट से ऐसे ही बनाते जाना है क्योंकि ये रिवर्सेवल डिजाइन है दोनों साइट में से निकालना है, दो फंदों को पीछे से दो का एक करना है, एक फंदा उल्टा बना रहा है, दोनों के बेच में से निकालना है, दो का एक किया, एक फंदा उल्टा, दोनों के बेच में से निकालना है, पीछे से दो का एक किया, एक फंदा उल्टा, दूनों के बीच में से निकाला दो का एक किया एक फंदा उल्टा एक फंदा उल्टा दो के बीच में से निकाला पिछे से दो का एक किया एक फंदा उल्टा फिर से दो फंदो के बीच में से निकालेंगे इन दो फंदो को दो का एक करेंगे अगला फंदा उल्टा दोनों के बीच में से निकाला दो फंदों का पीछे से एक किया एक फंदा उल्टा एस्टिच सीधा ये देखें फ्रेंड्स दोनों साइट से हमारा डिजाइन एक जैसा चलेगा सीधी रो में भी हमें वैसे ही बनाना है और उल्टी रो में भी ये देखें उल्टी रो में भी हमें वैसे ही बनाना है दोनों असान डिजाइन है friends stretchable जैसा बनता है बिल्कुल असानी से बनने वाला डिजाइन है इसे बना के जरूर ट्राइ करना और मेरे चैनल को जरूर सब्सक्राइब करना Thank you for your time आगे मिलेंगे नई वीडियो के साथ